हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके चैनल SRS Learning में। ये हमारी बेटा सिक्स क्लास की Social Science की Worksheet है। Worksheet का जो नंबर है वो है 23 और जो हमारी डेट है वो है 18 दिसंबर 2020। इसमें हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चल रहा है नए प्रश्न नए विचार। इसमें आज हम विहार के बारे में समझेंगे कि विहार क्या है, ठीक है। तो क्या है, हम पढ़ते हैं कि जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। मतलब क्या है, वो एक स्थान पर रहते थे, वहाँ पे फिर वो उपदेश देते फिर देते थे, फिर दूसरे स्थान पर जाते थे। लेकिन वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक ही स्थान पर निवास करते थे, क्योंकि क्या है, जब वर्षा होती है पानी बहुत बहता तो वो क्या एक ही स्थान पर रुक के क्या है वो अपना जो है एक ही स्थान मतलब वो रुक जाते थे। शुरू में ये अस्थायी निवास हुआ करते थे, लेकिन बाद में भिक्षु भिक्षुओं के लिए स्थायी निवास बनाए गए, जिन्हें हम विहार कहते हैं। क्या है विहार? क्या है कि जब भिक्षु और भिक्षुनियों के लिए एक स्थायी निवास, मतलब एक परमानेंट जिसको बोलते हैं निवास बनाया गया था, उसको हम बोलते हैं विहार। अब क्या है कि शुरू में विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का निर्माण प्रयोग किया गया। शुरू में क्या है, जो ये विहार थे वो लकड़ियों के बनाए जा रहे थे, लेकिन बाद में धीरे धीरे क्या है, इनका जो निर्माण में, जैसे हमारे आजकल क्या है ईंटों का प्रयोग होता तो, प्रयोग होता तो वो क्या है ईंटों से बनाए गए। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ों को खोदकर बनाए गए थे। जो पश्चिम विहार पश्चिम भारत में था, जो कुछ जो विहार बनाए गए थे वो कैसे बनाए गए थे, जो पहाड़ था उनको खोदा और फिर क्या है वो पहाड़ वो विहार बनाए गए। जैसे आप क्या है कार्ले गुफा जो महाराष्ट्र में है देख सकते हैं, ये भी क्या है एक, ये क्या है विहार है, एक विहार जहाँ भिक्षु तथा भिक्षु रहकर अपना ध्यान लगाते हैं और यहाँ पे रहते हैं। ये भी क्या है एक विहार है जो कार्ले महाराष्ट्र में है। अब क्या है, हम आगे क्या हम आगे पढ़ेंगे कि प्राय किसी धनी व्यापारी, राजा तथा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार विहार का जो है निर्माण किया जाता था। कि अब ये मतलब ये विहार बनाने के लिए कह रहे हैं कि ज़मीन कहाँ से मिलती तो क्या है कि जो व्यापारी होते थे, जो मतलब जो बहुत अमीर होते थे, या राजा या भूस्वामी जिनका मतलब जिनके पास भूमि होती थी, वो क्या है विहार बनाने के लिए इस भूमि को दान दे दे दान दे देते थे। फिर है स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुओं के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाई लेकर आते थे, जिसके बदले में भिक्षु भिक्षुनियों को लोगों में जो है शिक्षा देते थे। तो ये आपकी क्या है आज की Worksheet है, इसको हमने पूरा पढ़ लिया है। अब इसके हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। ये बहुत ही छोटी सी Worksheet है। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं हम कि विहार क्या होता है। अब हमें बताना है कि विहार क्या है, तो हमने अभी पढ़ा था कि ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि भिक्षु भिक्षुनियों भिक्षु भिक्षुनियों के लिए बनाए गए, हम क्या लिखेंगे, बनाए गए स्थानीय निवास। हम कैसे लिखेंगे, तो यहाँ से हम लिखेंगे भिक्षु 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 भिक्षुनियों के लिए बनाए गए, हम क्या लिखेंगे, बनाए गए, आगे क्या लिखेंगे, स्थानीय निवास को विहार कहा जाता था। ये आपका क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन है। इसमें जो मैंने काट रखा है वो मत लिखना आप, यहाँ से आप इस तरीके से लिखना कि भिक्षु भिक्षुणियों के लिए बनाए गए स्थानीय निवास को विहार कहा जाता है या विहार कहते हैं, दोनों ही सही होंगे, ठीक है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन कि विहार का निर्माण निर्माण कैसे होता था। तो हमने पढ़ा कि जो विहार था उनका निर्माण क्या पहले लकड़ी से होता था, बाद में क्या है उसके प्रयोग के लिए ईंटों का भी प्रयोग, ये प्रयोग होता था। यहाँ पे आपका क्या है सेकंड क्वेश्चन है ये कि शुरू में विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण के लिए ईंटों का प्रयोग होने लगा। और आप ये भी लिखेंगे क्योंकि ये विशेष प्रकार का एक विहार है कि विशेष प्रकार का विहार जो है पहाड़ों की पहाड़ पहाड़ को क्या खोद कर बनाया जाता था। तो ये आपका बेटा सेकंड क्वेश्चन है, ये आप यहाँ से देख के लिख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विहार के निर्माण में कौन सहायता करता था। तो क्या है, हम क्या लिखेंगे थर्ड, यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है आपका कि किस धनी व्यापारी, राजा तथा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर निर्माण जो विहार था उसका निर्माण होता था। तो ये आपका बेटा थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्या है, लिखना चाहो तो आप पूरा भी लिख सकते हैं कि स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, इसके बदले वे उनको क्या है शिक्षा देते थे। लेकिन हमें पूछ रखा है कि, कि मतलब विहार का जो निर्माण है सहायता कौन करता था, तो आप इतना भी आपके लिए सही है। तो ठीक है, ये आपका थर्ड क्वेश्चन है। अब एक्टिविटी है कि अपने परिवारजनों एवं शिक्षकों की सहायता से प्रमुख प्राचीन विहारों के नाम लिखे। तो एक तो आपका विहार यही है, कार्ले गुफा, आप ये भी लिख सकते हैं। और एक आपका जुनार में है, जुनार में भी आपका एक विहार है, आप वो भी लिख सकते हैं। एक आपकी महाराष्ट्र में है, कोनकाडा में है, वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। ये आपकी आज की बेटा सिक्स्थ क्लास की Social Science की Worksheet है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको अच्छी लगी तो लाइक का बटन जरूर जरूर दबाइएगा, साथ में बेटा सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आगे की Worksheet के साथ। हमेशा खुश रहिए बच्चे, कोविड नाइन्टीन से बच के रहिएगा। बाय बच्चों।